हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज हम जानेंगे India post payment bank account की sms alert charges के बारे में। दोस्तों अभी बहुत सारे IPPB यूजर्स के अकाउंट में से sms charges debit हो रहा है। किसी का पाँच या दस रुपये तो किसी का बीस या तीस रुपये इससे डेबिट हो रहा है। जैसे इस अकाउंट में से अठारह अक्टूबर 2024 को तीन रुपये पच्चीस पैसे sms charges debit हुआ है, जो कि अप्रैल से जून 2024 क्वार्टर का था। आ, उसी तरह 12 अक्टूबर 2024 को भी दो रुपये पचानवे पैसे डेबिट हुआ है, जो कि जनवरी से मार्च 2024 क्वार्टर का था। तो ये क्वार्टरली चार्जेस अभी सभी के अकाउंट अकाउंट से डेबिट हो रहा है। तो चलिए जानते IPPB Account की लेटेस्ट sms charges के बारे में। दोस्तों जब भी आप IPPB Account में कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं, यानी कोई भी पैसे आपके अकाउंट से डेबिट होता है या क्रेडिट होता है, तब बैंक की तरफ से एसएमएस आता है। जैसे इतना पैसा आपके अकाउंट में क्रेडिट हुआ और इतना पैसा आपके अकाउंट से डेबिट हुआ, और अकाउंट रिलेटेड जो भी एसएमएस आता है, तो ये सब एसएमएस के लिए बैंक की तरफ से एक चार्जेस है, जो कि sms alert charges है। दोस्तों अभी IPPB Account की sms charges quarterly debit होता है, यानी तीन महीने में एक बार डेबिट होता है एंड एक साल में चार बार डेबिट होता है। एक साल में चार बार आपको sms charges को देना होगा। तो जितना एसएमएस आप रिसीव करेंगे यानी यूज़ करेंगे उतना चार्जेस आपको देना होगा, यानी जितना ट्रांजेक्शन होगा उतना एसएमएस आएगा एंड जितना एसएमएस आएगा उसके हिसाब से आपको चार्जेस को देना होगा। और अकाउंट रिलेटेड जो भी एसएमएस बैंक की तरफ से आएगा आपको चार्जेस को देना होगा। तो दोस्तों India post payment bank account में अभी 2024 में पर sms alert 25 पैसा का चार्जेस लगता है एंड इसके साथ 18% जीएसटी अलग से लगता है। एंड ये जो चार्जेस है ये क्वार्टरली लगता है, यानी तीन महीने में एक बार आपको चार्जेस को देना होगा। एक क्वार्टर में यानी तीन महीने में जितना एसएमएस आप रिसीव करेंगे उतना चार्जेस आपको देना होगा, यानी नेक्स्ट क्वार्टर में आपको उसका चार्जेस को देना होगा। जैसे अगर आपने जनवरी से मार्च क्वार्टर में जितना एसएमएस रिसीव किया और जितना एसएमएस को आप यूज़ किया उसका चार्जेस आपको नेक्स्ट क्वार्टर में देना होगा, यानी अप्रैल या मई महीने में या जून महीने में कभी भी आपके अकाउंट से पैसे डेबिट हो जाएगा एसएमएस अलर्ट का। जैसे एग्जांपल अगर आपने एक क्वार्टर में 20 एसएमएस रिसीव किया तो आपको पाँच रुपये का चार्जेस लगेगा। यहाँ पे पर एसएमएस पच्चीस पैसा है तो 20 एसएमएस का पाँच रुपये चार्जेस लगेगा एंड इसमें अठारह परसेंट जी एस टी मिला के टोटल पाँच रुपये नब्बे पैसा आपको देना होगा। आ, उसी तरह अगर आपने एक क्वार्टर में सौ एसएमएस रिसीव किया तो आपको पच्चीस पैसे का चार्जेस लगेगा, यानी पच्चीस रुपये का चार्जेस लगेगा। एक एक एसएमएस का चार्जेस पच्चीस पैसा है तो सौ एसएमएस का पच्चीस रुपये है, तो इसमें अठारह परसेंट जी एस टी मिला के टोटल चार्जेस उनतीस रुपये पचास पैसे है, तो उनतीस रुपये पचास पैसा आपको देना होगा।
दोस्तों यहाँ पे एक साल पहले एक फिक्स चार्जेस था जो कि पर क्वार्टर दस रुपये था एंड अठारह परसेंट जी एस टी मिला के टोटल चार्जेस ग्यारह रुपये अस्सी पैसा था। यहाँ पे पर क्वार्टर फिक्स चार्जेस लगता था ग्यारह रुपये अस्सी पैसा। आप जितना भी एसएमएस यूज़ करो या जितना भी एसएमएस रिसीव करो आपको ग्यारह रुपये अस्सी पैसा का फिक्स चार्जेस लगता था। लेकिन लास्ट ईयर से ये चेंज हो गया है। लास्ट ईयर एक अक्टूबर 2023 से ये चेंज हुआ है। यहाँ अभी यहाँ पे पर एसएमएस चार्जेस लगता है। जितना एसएमएस आप यूज़ करेंगे उतना चार्जेस आपको देना होगा। आ, जैसे बहुत सारे बहुत सारे लोग अकाउंट को यूज़ नहीं करते तो तो उनको कोई भी एसएमएस नहीं आता है तो उनको बहुत कम चार्जेस लगेगा, एक या दो रुपये का चार्जेस लगेगा। तो जितना जो लोग बहुत अकाउंट को बहुत यूज़ करते हैं तो उनको थोड़ा ज़्यादा चार्जेस लगेगा, जैसे बीस रुपये पच्चीस रुपये। दोस्तों अगर आपके अकाउंट में अभी बैलेंस नहीं है एंड ये जो चार्जेस है ये पेंडिंग रह जाएगा, तो जब भी आपके अकाउंट में पैसा आएगा तब ऑटोमेटिक ये पेंडिंग चार्जेस आपके अकाउंट से डेबिट हो जाएगा। इसलिए लास्ट लास्ट ईयर का चार्जेस अभी बहुत सारे अकाउंट अकाउंट से डेबिट हो रहा है। एंड दोस्तों मैं बता दूं ये जो sms charges है ये बंद नहीं होगा, आप एसएमएस अलर्ट को बंद नहीं कर सकते, ये बैंक की तरफ से है, तो ये तो अभी तो कोई भी सिस्टम नहीं है इसे बंद करने का। दोस्तों ये रहा IPPB Account की sms alert charges के बारे में। तो ये वीडियो कैसा लगा आपने कमेंट पे बताइए एंड अच्छा लगे तो वहाँ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.